नमस्कार, मैं शारदा पांडे Asan Zindagi किसी एपिसोड में आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको बताऊंगी सूर्य ग्रहण के बारे में, जो कि प्रश्न पूछा गया है कि भारत में सूर्य ग्रहण लग रहा है कि नहीं। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगी कि भारत में, पूरे भारत में सूर्य ग्रहण नहीं लग रहा है। एक पिछला और मैं वीडियो दी थी जिसमें कि चंद्र ग्रहण का मैं आपको वीडियो दी थी, और एक ही माह में यानी कि पूर्णिमा पर चंद्र ग्रहण था और भी 10 जून 2021 दिन गुरुवार के दिन वट सावित्री के दिन, उस दिन शनि जयंती भी है और उसी दिन सूर्य ग्रहण है जो कि विदेशों में है। आगे मैं आपको बताऊंगी कि सूर्य ग्रहण कहाँ कहाँ है। फिलहाल भारत में कोई सूर्य ग्रहण नहीं है, कोई सूतक, कोई मोक्ष, कोई दान आपको नहीं करना है। तो जो विदेशों में हैं, अभी आपको बताऊंगी कि कहाँ कहाँ पर हैं और कब से कब तक सूर्य ग्रहण लग रहा है। ये सूर्य ग्रहण कंकड़ाकृति सूर्य ग्रहण है जो कि आंशिक सूर्य ग्रहण बोला जाता है। सर्वा सूर्य ग्रहण भी कहीं कहीं देशों में लग रहा है, वो आपको बताऊंगी। तो जो कंकड़ाकृति सूर्य ग्रहण होता है, कंकड़ाकृति का मतलब होता है कि कंकड़ के बराबर थोड़ा सा आंशिक, जिसको बोलते हैं, छूते हुए निकल जाएगा। तो इसका जो सूतक होता है वो भी अधिक देर तक नहीं मनाया जाता। जैसे सूर्य ग्रहण का सूतक 12 घंटा पहले मनाया जाता है और चंद्र ग्रहण का सूतक 9 घंटा पहले से शुरू हो जाता है। तो मैं आपको बताऊंगी कि 10 जून 2021 दिन गुरुवार के दिन सूर्य ग्रहण लग रहा है, जो कि विदेशों में, जो कि बारह बज के इकतालीस मिनट से शुरू होके दोपहर में और शाम को छः बज के चालीस मिनट को मोक्ष हो जाएगा। बारह इकतालीस से शुरू होके और मोक्ष शाम को छः बज के चालीस मिनट से होगा। तो मैं आपको बता देती हूँ कि ये ग्रहण कहाँ कहाँ पर है। जो अपने भारत की माताएं बहनें इन इन देशों में हैं, उनको क्या क्या सावधानियाँ रखनी है। तो अमेरिका में बहुत सारे लोग, बहुत सारी माताएं बहनें रहती हैं हमारे, और भारत से बाहर रहने के बाद भी वो सारे व्रत त्यौहार को जो उनको सुविधा मिलती है, जैसे बरगद वरगद वहाँ नहीं रहता है, तो मैं वीडियो दी हुई हूँ Asan Zindagi में कि घर में पूजा कैसे करें, जो सुविधा आपको मिले। अगर आपको तुलसी या बरगद का जो पत्ता वगैरह मैं दिखाई वो भी ना मिले, तो सिर्फ कलश, कलश रख के और एक किसी कागज़ में, जैसे खद्दर कलश का जो कागज़ आता है, उसमें आप सत्यवान, सावित्री, ब्रह्मा जी, सरस्वती मैया, भगवान श्री हरि विष्णु, ये पंच देवता का आप नाम लिख के अक्षत और फूल कलश के सामने रखें, अक्षत और फूल रख के पूजा करें। तो देवता क्या है, आवाहन किए जाते हैं। जो कलश होता है उसी में देवता को आवाहन कर लिया जाता है, उनको पुकारा जाता है, बुलाया जाता है कि आप आके यहाँ स्थापित हो, हमारी जो पूजा है इसको स्वीकार करो। मैं आपको बता रही हूँ कि आप विदेशों में भी हैं तो किस तरह से पूजा कर सकती हैं। लेकिन ग्रहण लगने से पहले, जैसे कि मैं बताती हूँ कि कई ऐसे पूजा व्रत होते हैं जो कि 12 बजे से शुरू होते हैं, तो क्योंकि ग्रहण लग रहा है तो आप इसको 10 बजे सुबह, 9 बजे सुबह से शुरू करके ही 12 बजे से पहले समाप्त कर सकती हैं इस पूजा को। तो ये जो ग्रहण है, कंकराकृति जो सूर्य ग्रहण है, वो अमेरिका, उत्तरी एशिया, अटलांटिक, इन जगहों में लग रहे हैं जो कि सर्वाग्रहण यानी जो पूरा ग्रहण होता है वो लग रहा है उत्तरी कनाडा, रूस और ग्रीनलैंड में। तो इन इन जगहों में आप बार बार सर्च करके, अगर आप समझ में आए तो बार बार सर्च करके देख सकते हैं कहाँ कहाँ बताई हूँ। इन जगहों में जो सूर्य ग्रहण लग रहा है तो वहाँ की जो गर्भवती माताएं हैं, जो मानते हैं उनके लिए, जो नहीं मानते उनकी कोई बात नहीं, जो भारत के लोग हैं मानते हैं। तो गर्भवती महिलाओं को चाहिए कि वो सोना, खाना, लड़ाई झगड़ा, गाली गलौज, अपशब्द, इन चीज़ों का प्रयोग न करें, बाहर न निकलें, काटने पीटने का काम न करें। जैसे कि तमाम बहनों का प्रश्न है कि वो लोग बोले हैं कि इसमें लेटना नहीं चाहिए, क्योंकि आप इतने देर तक बैठ नहीं सकते हो तो आप लेट सकते हो, सो नहीं सकते। सोने से जो बच्चा होता है गर्भ के अंदर वो सुस्त होता है, यानी सुस्त ही पैदा होता है, तो सोना नहीं चाहिए। और आप टीवी वगैरह में प्रवचन या अच्छे कार्यक्रम भी देख सकती हैं। ग्रहण के बाद मोक्ष हो जाता है, उसके बाद स्नान वगैरह करके, और जो भारत के लोग हैं गंगा जल भी विदेशों में ले जाते हैं, तो जल को छिड़क के बिस्तर वगैरह में, जैसे पूरा नहीं धो सकते तो छिड़क के शुद्धिकरण कर लें। और Asan Zindagi में सारे वीडियो डले हुए हैं कि ग्रहण के दौरान माताओं बहनों को क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। फिर भी विशेष बता रही हूँ कि जिनकी कुंडलियों में सूर्य ग्रहण हो, सूर्य ग्रहण कैसे बनता है? सूर्य और राहु एक साथ बैठ जाने पर कुंडली में सूर्य ग्रहण बनता है। तो जिनकी कुंडलियों में सूर्य ग्रहण होता है उनसे पिता से नहीं पड़ती है, मनमुटाव, लड़ाई झगड़ा, अलगाव, ये सब चीज़ें बनी रहती हैं। तो इसी दौरान जैसे कि सूर्य ग्रहण, जैसे रात को चंद्र ग्रहण होता है तो रात को दिक्कत होती है कि नारियल को प्रभावित करने कहाँ जाएं, पर ये सूर्य ग्रहण दिन में लग रहा है तो आप जल वाला, पूजा वाला नारियल, पूजा वाला नारियल कौन होता है जिसमें जल खनकता रहता है, छलकता रहता है अंदर से, तो उसको आप लें। और ग्रहण के दौरान यानी ग्रहण चालू रहे उसी दौरान बहते हुए पानी में जब आप नारियल को बहाते हो तो आपका जो दोष होता है ग्रहण का वो समाप्त होने लगता है। जिनका कुंडलियों में सूर्य ग्रहण हो वो सूर्य को, सूर्य यानी कि पिता, चंद्रमा यानी कि माँ, बुध, बहन, बुआ, इन सब ग्रहों से संबंधित ये रिश्ते भी रहते हैं। मंगल यानी कि भाई, जातक के जो कुंडली होता है उसे संबंधित ये ग्रह हैं। तो आप जो ग्रह खराब हैं उनका उच्च करने के लिए उनकी पूजा की जाती है। सूर्य अगर खराब है तो सूर्य होते हैं पिता, तो उनको जल दें। नहाने के बाद सूर्य को गायत्री मंत्र पढ़ के जल देना चाहिए, इससे आपका एक ग्रहण दोष खत्म हो जाता है। जैसे कि आपकी कुंडली में दोष है, ग्रहण दोष, तो आपको जब ये पता लग जाए कि आपका ही दोष है तो कभी भी जानबूझ के पिता से लड़ाई झगड़ा ना करें। उनके पास ज़्यादा देर तक बैठेंगे तो इधर उधर बातें होने लगती हैं, बातें होते होते फिर लड़ाई झगड़ा होने लगता है। तो आपको चाहिए कि उनसे थोड़ी दूरी बनाए रखें। जब आपको कोई काम रहे तो उनसे प्रेम से बोलें और करें और पिता की सेवा करें, तो आपका जो ग्रह है, ग्रहण दोष है, वो समाप्त हो जाएगा। तो मैं आपको बता रही हूँ इस सूर्य ग्रहण में क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। सूर्य ग्रहण जिन जिन देशों में लग रहे हैं उनको क्या करना चाहिए, जैसे कि आपको पूजा भी करना है तो पहले कर लीजिए, दान करना है तो ग्रहण का दान हमेशा सफाई कर्मी को, जो सफाई कर्मी होते हैं, डोम होते हैं और ज़रूरतमंद हैं, गरीब हैं, इनको देना चाहिए और ब्राह्मण को भी देना चाहिए। अमावस्या जो तिथि होता है ये पितरों पूर्वजों के नाम होता है और पूर्णिमा जो तिथि होती है ये देवताओं के नाम होता है। तो अमावस्या का जो दान होता है, जैसे कि इस दिन शनि अमावस्या भी है, यानी शनि जयंती, शनि जी का जन्म हुआ था और इस दिन सूर्य ग्रहण भी लग रहा है। इस दिन पूरे भारत में वट सावित्री पूजन भी किया जाएगा। दक्षिण भारत में पूर्णिमा में होगा, यानी कि जो पूर्णिमा अभी आएगी उसमें होता है दक्षिण भारत में। तो मैं आपको बता रही हूँ कि आप ग्रहण में क्या करें क्या ना करें, क्योंकि ये आंशिक ग्रहण है और इसका प्रभाव ज़्यादा देर तक नहीं रहता है। भारत में किसी प्रकार का इसका मान्य नहीं रहेगा। मंदिरों का कपाट वगैरह सब खुले हुए रहेंगे, कोई भी सूतक और कोई भी मोक्ष का कोई भी नियम जो है निभाया नहीं जाएगा। तो मैं आपको बता रही हूँ कि सूर्य ग्रहण में क्या करें क्या ना करें। ये एक माह में दो ग्रहण, पहला चंद्र ग्रहण पड़ा था और ये ग्रहण जो पड़ा है सूर्य ग्रहण, ये साल का दूसरा, एक ही माह में दो ग्रहण पड़े हुए हैं। तो जो भी चीज़ें आपको जाननी हो और Asan Zindagi में वीडियो डले हुए हैं बहुत विस्तार से, आप उसको भी देखें और आप अपनी सुरक्षा करें। विशेषकर जो माताएं गर्भवती हैं और जिनको पूजा करना है इन देशों में हैं, तो आप बाहर न निकलें, यानी बाहर जाके यात्रा करना, कुछ खाना पीना ये सब नहीं करना चाहिए। कलश घर में रख के पूजा करें और हो सके तो व्रत इस दिन फलाहार करके करें या तो एक टाइम मीठा भोजन करके करें। आपको दवाइयाँ लेनी हैं तो आप मीठा भोजन या फल दो बार खा सकते हैं। तो मैं आपको बता रही हूँ कि आप इस दौरान 10 जून 2021 दिन गुरुवार के दिन, जो कि तीन तीन एक पर्व पड़ रहे हैं, वट सावित्री ग्रहण और शनि जयंती। शनि जयंती का भी प्रयास करूंगी मैं वीडियो देने का। जिनके ऊपर वक्र दृष्टि शनि जी की है वो शनि जयंती, जैसे हम रामनवमी मनाते हैं, परशुराम जयंती मनाते हैं, हनुमान जयंती मनाते हैं, उसी प्रकार से शनि जयंती यानी शनि जी का जयंती मनाने से भी शनि भगवान कितने प्रसन्न होते हैं और किस प्रकार से उनकी जयंती मनाई नहीं जानी चाहिए, क्योंकि उनकी भी एक विशेष पूजा होती है कि उनको उनके दृष्टि से दृष्टि मिला के पूजा न करना है। तमाम मान्यताएं जो हैं आगे भी मैं आपको बताऊंगी। इसी प्रकार से जब ग्रहण लगता है तो बहुत लोगों को उत्सुकता होती है कि चलो हम ग्रहण देखें, और जो वो एक्सरे की जो कॉपी वगैरह होती है उसको दो तीन परत में करके या किसी भी तरह से सन ग्लास लगा के कुछ भी किसी भी तरीके से ग्रहण को देखते हैं। तो ग्रहण को देखने से भी दोष होता है, यानी जैसे कई कोई पीड़ा में रहे तो आदमी उसको बचाता है कि भाई वो पीड़ा में है, इसीलिए पूजा पाठ होता है, इसीलिए भगवान का जप होता है घर में एकांत में बैठ के सुखासन पर, और देवता का जप होता है। जैसे जिस जो आप गुरु मंत्र लिए हुए है, जो भी कुछ है, आप जिन देवी देवता को मानते हैं उनका जाप करते हैं कि इस कष्ट से देवता को बचाओ और मानव को भी हर कष्ट से बचाए रखो। तो कभी भी ग्रहण को देखने का प्रयास नहीं करना चाहिए। जो मानते हैं ये दोष होता है, दोष लगता है। और बच्चों को भी आप मना करें कि ग्रहण न देखें। और मोक्ष के बाद, जैसे ग्रहण जब मोक्ष हो जाता है जिन देशों में लग रहा है, तो कोई भी अनाज वार के, यानी ऐसे सिर के ऊपर से वार के और फिर उसको दान कर दिया जाता है।
और अगर आपके पास आसपास में नदी, सरोवर, तालाब कुछ भी है तो उसमें मछलियों के लिए भी कुछ अन्न डाल दिया था कि वो भी खाएं, उनका भी पेट भरे, तो आपको इसके लिए भी पुण्य की प्राप्ति होती है। तो मैं आपको बताई हूँ कि आपको ग्रहण में क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। यात्रा बिल्कुल नहीं करना चाहिए, कोई भी शुभ कार्य बिल्कुल नहीं करना चाहिए। आपको कैलेंडर भारत का ले जाकर देखते रहना चाहिए कि कब कब क्या क्या किस किस समय में हो रहा है। तो आपको सारी जानकारियाँ होनी चाहिए, क्योंकि ये सब चीज़ें बीत जाती हैं, फिर आपको पता लगता है कि अरे मैं उस समय ये नहीं करी थी। तमाम माता हमारे को पता नहीं कि यहाँ ग्रहण था, फिर वो सब्जी काटना पीटना, अपने पति को खाना बना के देना और करना, ये सब दोष हो जाता है। तो इसको, इसका निवारण करना मुश्किल होता है, इसलिए दोष लगे ही ना, पहले से सावधान रहना चाहिए। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो अच्छा लगे तो आप शेयर करें, लाइक करें और हमारे साथ बने रहें, देखते रहें Asan Zindagi. तब तक के लिए नमस्कार।